नमस्कार, राजस्थान मौसम की ताज़ा खबरों में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आगामी 24 घंटों के दौरान राजस्थान के क्षेत्र में कैसे रहेगा मौसम, किन जिलों में बारिश और अंधड़ की संभावनाएँ बन रही हैं। इसके साथ ही बताएँगे आपके ज़िले के बारे में भी सही और सटीक जानकारी। तो आप सभी साथियों से विनती रहेगी वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं बीते 24 घंटों की। तो बीते 24 घंटों के दौरान जोधपुर संभाग, बीकानेर संभाग, कुछ जयपुर संभाग के भागों पे हल्की खंड बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिली, जिसमें सबसे ज़्यादा जो बारिश की गतिविधियाँ हैं वो बीकानेर संभाग में दर्ज की गई। यानी बीकानेर संभाग में कल शाम से ही मौसम बनना प्रारंभ हुआ और कल रात्रि को कई सारे स्थानों पर तेज मूसलाधार खंड बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिली। इसके साथ ही जोधपुर संभाग के कुछ एक जैसलमेर के गाँवों के दायरे, इसके साथ ही कुछ बाड़मेर और जालोर के दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी जो गाँवों के दायरे हैं, यहाँ पे कुछ अंधड़ और बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिली, जो कि बिल्कुल छोटे दायरे में थी, यानी खंड बारिश के रूप में देखने को मिली। इसके साथ ही अभी वर्तमान के मौसम की बात करें तो जब मैं सुबह इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस समय पे आप देख सकते हैं बीकानेर संभाग, जोधपुर संभाग, इसके साथ ही उदयपुर, कोटा और अजमेर संभाग में बादलों की विशेष आवाजाही देखने को मिल रही है, जिसमें कुछ जैसलमेर के जो उत्तरी और उत्तरी पूर्वी भाग है, इसके साथ ही जोधपुर के उत्तरी भाग, वही कुछ सीकर और झुंझुनू के भाग हैं, यहाँ पे भी बादलों की विशेष आवाजाही देखने को मिल रही है। तो आगामी 24 घंटों के दौरान भी राजस्थान में बारिश और अंधड़ की गतिविधियाँ जारी रहेगी और आगामी 23 और 24 मार्च को नया पश्चिमी विक्षोभ भी राजस्थान के ऊपर आ रहा है। उसके प्रभाव से 23 और 24 मार्च को राजस्थान में विशेष ओलावृष्टि और अंधड़ की संभावनाएँ बन रही हैं, तो उनके बारे में भी सही और सटीक जानकारी दी जाएगी। आइए राजस्थान के मैप के थ्रू आपको विस्तार से बताते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं बीकानेर संभाग की, जिसमें बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ और चूरू। साथियों इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में आज बारिश और अंधड़ की संभावनाएँ रहेगी। दोपहर के बाद में मौसम में फिर से बदलाव देखने को मिलेगा और शाम होते होते यहाँ पे विशेष तौर पे गंगा गंगानगर, हनुमानगढ़, कुछ बीकानेर के भाग हैं, यहाँ पे बारिश और अंधड़ की संभावनाएँ बन रही हैं। इसके साथ ही झुंझुनू, सीकर, नागौर के भागों में भी खंड बारिश की संभावनाएँ आगामी 24 घंटों के दौरान रहेगी। वहीं जयपुर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, दौसा, टोंक के भागों में भी आगामी 24 घंटों के दौरान हल्के बादलों की आवाजाही और कुछ एक गाँवों के दायरे में खंड बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिलने वाली हैं। लेकिन फिर से यहाँ पे 24 मार्च से मौसम में विशेष बदलाव देखने को मिलेगा और 24 मार्च को यहाँ पे ओलावृष्टि, अंधड़ और तेज मूसलाधार बारिश की गतिविधियाँ हैं वो जयपुर, भरतपुर संभाग में देखने को मिलने वाली हैं। वही बात करते हैं कोटा संभाग की, तो कोटा संभाग में बादलों की आवाजाही बनी रहेगी और शाम के समय में कुछ एक स्थानों पर जिसमें कुछ बूंदी, कोटा, बारा, झालावाड़ के भाग है, हल्की खंड बारिश की संभावना रहेगी। ज़्यादातर क्षेत्रों पर बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा, यानी नब्बे परसेंट संभावना है कि मौसम शुष्क रहेगा। केवल दस परसेंट यहाँ पे कोटा संभाग में आज बारिश की संभावनाएँ बन रही हैं। वही बात करते हैं अजमेर संभाग की, जिसमें अजमेर, नागौर, टोंक और भीलवाड़ा। साथियों इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में भी आज मौसम शुष्क रहेगा, बादलों की आवाजाही जरूर देखने को मिलेगी, लेकिन बारिश की यहाँ पे कोई भी ज़्यादा संभावना नहीं है। वही बात करते हैं उदयपुर संभाग की, जिसमें उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद। साथियों इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में आज मौसम शुष्क रहेगा, बादलों की आवाजाही बनी रहेगी, लेकिन आज दोपहर के बाद में कुछ एक स्थानों पर बूंदाबांदी और बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। विशेष तौर पे आज रात्रि को यहाँ पे मौसम में विशेष बदलाव देखने को मिल सकता है, क्योंकि नया पश्चिमी विक्षोभ है उसका असर कल से ही यहाँ पे उदयपुर संभाग में देखने को मिलेगा। कल से अंधड़, ओलावृष्टि और बारिश की विशेष गतिविधियां हैं वह कल दोपहर के बाद में यहाँ पे उदयपुर संभाग में देखने को मिलने वाली हैं। तो यहाँ के किसान भाइयों से विशेष अलर्ट पे रहने की हमारी ओर से हिदायत दी जाती है। आप यथाशीघ्र फसलों को इकट्ठा करें और फसलों की कटाई है वो जारी रखें। बात करते हैं जोधपुर संभाग की। साथियों जोधपुर संभाग में आज विशेष बदलाव देखने को मिल रहा है, जैसे कि सुबह सुबह भी जालोर, बाड़मेर के कई सारे गांवों में बादलों की घनी आवाजाही देखने को मिल रही है। कुछ उत्तरी और उत्तरी पूर्वी बादल आ रहे हैं तो कुछ दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी बादल आ रहे हैं, मतलब दोनों बादलों का यहाँ पे मिलन हो रहा है। इसका मतलब है कि यहाँ पे वायु के अंदर हवा ज़्यादा है, इस कारण से यहाँ पे सुबह से ही बादलों का बनना शुरू हो चुका है। फिर सुबह सुबह बादलों का बनना जारी रहेगा, फिर उसके बाद में थोड़ा सा दोपहर के समय बादल यहाँ से हटेंगे और जैसे ही दोपहर के बाद में यानी दो बजे के बाद वाला जो समय आएगा तो उस समय पे फिर से यहाँ पे मजबूत बादल बनेंगे और जालोर, बाड़मेर, जैसलमेर, सिरोही, कुछ पाली के भाग है, कुछ जोधपुर के भाग है, यहाँ पे आज शाम के समय में फिर से खंड बारिश, अंधड़ और कुछ एक स्थानों पे तेज अंधड़ जैसी गतिविधियाँ देखने को मिलने वाली हैं। भले ही मौसम विभाग के सारे ग्राफ यहाँ पे कहीं पे भी बारिश की गतिविधियाँ नहीं दर्शा रहे हैं, लेकिन जहाँ तक मेरा अनुमान है हवा के अंदर जो नमी है उस कारण से दोपहर के बाद में बादलों का बनना और ज़्यादा तेज़ी से शुरू होगा और यहाँ पे कुछ एक स्थानों पे अंधड़ और बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलने वाली हैं। कल से जोधपुर संभाग में मौसम में विशेष बदलाव देखने को मिलेगा। कल शाम होते होते यहाँ पे तेज अंधड़, बारिश और कुछ एक स्थानों पे ओलावृष्टि जैसी संभावनाएं बन रही हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो नया पश्चिमी विक्षोभ आ रहा है उसका असर जोधपुर संभाग में देखने को मिलने वाला है। आगामी 24 घंटों के बाद में ही उसका असर देखना शुरू हो जाएगा और यहाँ पे बाड़मेर, जालोर, सिरोही, पाली, जोधपुर, जैसलमेर इन सभी जिलों में आगामी 24 घंटों के बाद में यानी 23 और 24 मार्च को बारिश की गतिविधियां और ओलावृष्टि अंदर जैसी गतिविधियां देखने को मिलने वाली हैं। तो किसान भाइयों सभी से निवेदन रहेगा आप अलर्ट पे रहे, यथाशीघ्र अपने फसलों की कटाई करें और उनको इकट्ठा भी कर लेवे। यानी दोपहर तक आप अपनी फसलों को सुखा सकते हैं, उसके बाद में फसलों को आप शाम होते होते इकट्ठा करके उनको अच्छी तरीके से ढक लें, क्योंकि शाम के समय में यहाँ पे मौसम बनने की संभावना आप जरूर देखिएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।